हेलो साथियों नमस्कार, AK online class में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं अजय सर आप लोगों के बीच साथियों T G T P G T art यानी कला से संबंधित साथियों महत्वपूर्ण वीडियो पे प्रश्न है। क्या हम जो वीडियो है साथियों ये बीस का डोज है। क्या है साथियों, बीस का डोज है जो शाम को मिलता है। तो इसमें बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके जो एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी मोस्ट है। ये प्रश्न आपको एग्जाम हॉल में देखने को यहाँ से मिलेंगे साथियों। तो जो सेशन है, जो क्लास है नाइन्टी फोर है। कितना है, नाइन्टी फोर। उम्मीद है कि इसके पहले जो नाइन्टी थ्री का है वो आप लोग सभी लोग देखेंगे। जो लोग नहीं देखें तो प्ले स्टोर पर जाके वहाँ पे वीडियो को देख सकते हैं साथियों। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक करेंगे, दोस्तों के पास शेयर करेंगे। जो नए व्यूवर्स हैं जो चैनल को अभी नहीं सब्सक्राइब किए वो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर ले साथियों। तो पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर। तो देखिए यहाँ पे उस चित्रकार को पहचानिए जो कश्मीर में पला बढ़ा और जिसने हमेशा स्त्री पुरुष के यौन समागम को अभिव्यक्त किया ना। तो कौन सा चित्रकार है साथियों जो कश्मीर में पला बढ़ा ना, हमेशा स्त्री पुरुष के यौन समागम को भी अभिव्यक्त किया है। तो परितोष सेन है, लालू प्रसाद शाह है, जी आर संतोष है, जयराम पटेल है। तो चारों में से देखिए,
हम बताओ अगर गया तो।
तो चारों ऑप्शन आपके सामने है, प्रश्न भी है। तो देखिए इसमें से कमेंट करिए, हमारे आंसर बताने से पहले आप लोगों का कमेंट आंसर पे आना चाहिए। तो कौन हो जाएंगे साथियों, तो यहाँ पे जी आर संतोष हो जाएंगे। अगला है रघुराय जाने जाते हैं। तो रघुराय जो है किस रूप में जाने जाते हैं? उपन्यासकार थे, कार्टूनिस्ट थे, अभिनेता थे या फोटोग्राफर थे। तो रघुराय क्या थे साथियों, तो किस रूप में रघुराय की प्रसिद्धि है, तो किस रूप में है साथियों, तो ये फोटोग्राफर थे। रघुराय जो थे फोटोग्राफर थे। चांद बावड़ी तथा नवीं शताब्दी के हर्ष माता मंदिर की मूर्तियों के लिए राजस्थान में कौन सा स्थल प्रसिद्ध है? तो चावड़ क्या कह रहा है, चांद बावड़ी तथा नवीं शताब्दी के हर्ष माता मंदिर के लिए, ये मूर्तियों के लिए राजस्थान में कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो आभानेरी है, बूंदी है, दौसा है या सिकंदरा है। तो देखिए यहाँ पे तीन नंबर का, तीन नंबर का जो राइट आंसर बनेगा क्या हो जाएगा साथियों, यहाँ पे चारों ऑप्शन देख के आप आंसर का कमेंट करिए साथियों। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो आभानेरी होगा। चांद बावड़ी तथा हर्ष माता मंदिर की मूर्तियों के जो राजस्थान का जो क्षेत्र है प्रसिद्ध वो आभानेरी है। अर्थूना मंदिर क्या कह रहे साथियों, अर्थूना मंदिर समूह किस जिले में है, किस जिले में स्थित है, जिला पूछ रहा है। बांसवाड़ा जिला, उदयपुर जिला, जोधपुर जिला या कोटा जिला में। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा साथियों आपका, अर्थूना मंदिर किस जिले में है? तो अर्थूना जो मंदिर है साथियों तो बांसवाड़ा जिले में है।
अगला है आपका सारनाथ स्तंभ में, सारनाथ स्तंभ में बने चार पशुओं के नाम हैं घोड़ा गाय शेर वृषभ, गज भालू शेर ऊंट, वृषभ गज घोड़ा शेर, गज मृग बाघ वृषभ। तो चारों ऑप्शन देखिए, चारों में से देखिए बताइए कि सारनाथ स्तंभ में क्या है साथियों इन चारों में से न। तो देखिए यहाँ पे गाय, गाय यहाँ पे कट जाएगा, गाय नहीं होगा। यहाँ पे भालू और ऊँट है, ये भी कट जाएंगे न। गज है, मृग है, बाघ है, वृषभ है न, ये भी नहीं होगा साथियों न। तो बाघ की जगह यहाँ पे क्या होना चाहिए, शेर। तो यहाँ पे बाघ इसलिए कट जाएगी, ये राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, करेक्ट राइट आंसर। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। लाट व परगहा किसके अंग है? लाट और परगहा एक किसके अंग है? मौर्ययुगीन स्तंभों के, गुप्तकालीन मूर्तियों के, सांची तोरण द्वार के, या इनमें से कोई नहीं। तो लाट और परगहा किसके भाग हैं? तो यही आपको बताना था किसके भाग हो जाएंगे साथियों ये। तो ये मौर्यकालीन स्तंभों के भाग है लाट और परगहा। तो राइट आंसर आपका फर्स्ट हो, जिन लोगों ने लगाया है राइट आंसर फर्स्ट हो, बिल्कुल उनका करेक्ट है। अगला है साथियों, किस अवधि की पेंटिंग चित्रकला में पहली बार फूल पत्तियों और पौधों, क्या कर रहा है, फूल पत्तियों में फूल पत्तियों पौधों को चित्रित किया था? मुगल सल्तनत, गुप्त काल, गुप्त काल, दिल्ली सल्तनत या मौर्य काल। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा साथियों, देखिए सात नंबर का, तो सात नंबर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा आपका हो जाएगा दिल्ली सल्तनत। तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहली बार फूल पत्ती और पौधों का चित्रण किया गया था पेंटिंग में। किसमें? पेंटिंग में। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं, किस शैली में भगवान बुद्ध को केस मूछ से युक्त बना गया, यानी भगवान बुद्ध की मूर्ति है उसमें केस बाल है और उनके मूछ से सहित मूछ युक्त बनाया गया है। तो गांधार शैली में, जैन शैली में, राजस्थान शैली में या मुगल शैली में। तो कौन सी शैली थी जिसमें भगवान बुद्ध को मूछ और बाल सहित दिखाया गया है? तो कौन सी शैली जाएगी साथियों? तो गांधार शैली। कौन सी शैली थी? गांधार शैली। अगला, नटराज की मूर्ति, नटराज की मूर्ति के बाएं हाथ पर प्रज्वलित अग्निघोतक है दाहकता का, अमंगलकारी दाहकता की, विनाश की या सर्वनाश की। तो किसका प्रतीक है साथी ये? नौ नंबर देखिए, तो नौ नंबर का जो राइट आंसर आपका क्या बनेगा साथी यहाँ पे, तो ये अमंगलकारी दाहकता का प्रतीक है। तो जिन लोगों ने राइट आंसर बी लगा है उनका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है, मोनोक्रोम क्या है? मोनोक्रोम क्या है? रंगों के विभिन्न तान है, एक ही रंग के विभिन्न तान है, दो रंगों का मिश्रण है या रंगों का गाढ़ापन है। तो मोनोक्रोम क्या है साथियों? यही आपसे प्रश्न पूछ रहा है कि मोनोक्रोम क्या है। तो चारों ऑप्शन आपके सामने है, तो यहाँ पे कमेंट करके बताइए कि मोनोक्रोम क्या हो जाएगा। तो मोनोक्रोम जो होगा साथियों, तो क्या है ये?
ये एक ही रंग के विभिन्न तान होते हैं मोनोक्रोम। चित्र में केंद्रीयता प्रायः कहाँ होनी चाहिए? चित्र में केंद्रीयता प्रायः कहाँ होनी चाहिए? यांत्रिक केंद्र के समीप, यांत्रिक केंद्र पर, नीचे की तरफ, कोने में। तो कहाँ होनी चाहिए साथियों केंद्रीयता? कमेंट करिए आप लोग। तो तो यांत्रिक केंद्र के समीप होनी चाहिए। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। रंगों को अधिक मिलाने से क्या खत्म होता है साथियों? कह रहा है रंगों को अधिक मिलाने से, बार बार उसमें घोलने से क्या खत्म उसका हो जाता है? विस्कोसिटी, तान या मान या इनमें से कोई नहीं। तो रंगों को अधिक मिलाने से क्या खत्म होता है? तो ये आपसे पूछ रहा है बारह नंबर का क्वेश्चन, जिसमें आप कमेंट करिए। देखिए राइट आंसर आपका क्या होता है। तो मान क्या खत्म होता है साथियों? मान। रंगों को अधिक मिलाने से जो खत्म होता है उसे मान कहा जाता है, तो मान खत्म होता है। अगला है आपका प्रश्न, बसोहली के चित्र किस संग्रहालय में सुरक्षित हैं? ना प्रश्न पूछने का मतलब है कि जो बसोहली के चित्र मिले हुए हैं तो किस संग्रहालय में वो सुरक्षित हैं? तो पंजाब में, मुंबई में, राजस्थान में या दिल्ली में। तो बसोहली के चित्र किस संग्रहालय में सुरक्षित हैं? तो कहाँ हो जाएंगे साथियों? कमेंट करिए आप लोग चारों ऑप्शन देखकर। तो यहाँ पंजाब में बसोहली के जो चित्र हैं ये पंजाब संग्रहालय में क्या है, सुरक्षित हैं। तो जिन लोगों ने फर्स्ट आंसर दिया है तो उनका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है, कंपनी शैली की मुख्य अध्येय डैश डैश थी। तो देखिए Missus Hungarian, Missus Archer, Missus Havel या मिसेज गांगुली। तो कौन हो जाएंगे साथ यहाँ पे कंपनी शैली की मुख्य अध्येता? तो मुख्य अध्येता यहाँ पे कौन बनेंगे आपकी? तो मिसेज आर्चर हो जाएंगे। अगले प्रश्न में चलते हैं। मेसोपोटामिया की सभ्यता किस देश की है? जो मेसोपोटामिया की सभ्यता थी इसका संबंध किस देश से था ना? तो पाकिस्तान से, ईरान से, अफगानिस्तान से या इराक से। तो चारों ऑप्शन आपके सामने है। प्रश्न है, आप अच्छे तरीके से पहले प्रश्न पढ़िए, फिर चारों ऑप्शन चारों विकल्प को पढ़कर फिर आप राइट आंसर दीजिए साथियों कमेंट बॉक्स में। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो इराक हो जाएगा। तो मेसोपोटामिया जो सभ्यता थी ये इराक के थे। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। प्रथम धातु मूर्ति, प्रथम धातु मूर्ति किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? प्रथम जो धातु की मूर्ति मिली थी तो किस सभ्यता से, यानी किस जगह से प्राप्त हुई थी? वैदिक सभ्यता से, सिंधु सभ्यता से, या मौर्य सभ्यता या गुप्त सभ्यता से। तो प्रथम धातु की बात करें, प्रथम धातु मूर्ति जो नर्तंगनी की मिली थी तो कहाँ से वो मिली थी, वही पूछ रहा है प्रश्न में। तो कहाँ से मिली थी? तो सिंधु सभ्यता से। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। अल्टामीरा गुफाएं हैं, अल्टामीरा गुफाएं हैं भारत में है, फ्रांस में है, जापान में है या स्पेन में है। तो अल्टामीरा की गुफाएं कहाँ हैं साथियों?
ना तो हम लोग सत्रह नंबर के क्वेश्चन पे, तो सत्रह नंबर का देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? तो अल्टामीरा की जो गुफा है वो कहाँ पे पड़ती है आपकी? तो स्पेन में पड़ती है। अगला है आपका कैलाश मंदिर है, कैलाश मंदिर है एलिफेंटा गुफा में, अजंता गुफा में, बाघ गुफा में या एलोरा गुफा में। तो कैलाश मंदिर, कैलाश मंदिर कहाँ जाएगा साथियों आपका है, कहाँ पड़ेगा कैलाश मंदिर? तो कैलाश मंदिर जो आपका पड़ेगा ये एलोरा गुफा, एलोरा गुफा के सोलह नंबर गुफा में, सोलह में पड़ेगा, ठीक। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है एलोरा ना। एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो चौंतीस गुफा है, तीनों धर्म से संबंधित चीज भी आप याद रखेंगे। भिक्षुक बुद्ध का प्रसिद्ध चित्र अजंता की किस गुफा में है? गुफा संख्या एक में है, गुफा संख्या नौ में है, गुफा संख्या सत्रह में है या गुफा संख्या सोलह में है? तो भिक्षुक बुद्ध अजंता की किस गुफा नंबर में है? तो किस गुफा में हो जाएगी साथियों? तो अजंता भिक्षुक बुद्ध का जो चित्र था अजंता की गुफा संख्या सत्रह में वर्णित है, सत्रह में है। अगला है आपका, अब आज का आखिरी लास्ट क्वेश्चन होगा आपका साथियों, बीस क्वेश्चन में बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बीस का डोज चल रहा है उसी में है ये। किशनगढ़ के कवि न कवि, कलाकार तथा कला मर्मज्ञ शासक कौन था? कहाँ की बात कर रहा है? किशनगढ़ की। किशनगढ़ की बात कर रहा है। किशनगढ़ के एक राजा थे जो कवि थे, कलाकार थे और कला मर्मज्ञ थे, यानी तीन गुण उनमें था। तो वो कौन है? मान सिंह है, सावन सिंह है, संसार चंद है या हरि सिंह है? तो कमेंट करके बताइए। और लास्ट आंसर है आपका साथियों, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा वो राजा सावन सिंह थे। कौन थे? राजा सावन सिंह किशनगढ़ के शैली से सबसे अच्छे शासक थे। इन्हीं के समय में जो एक चित्रकार था मोरध्वज निहाल चंद, जो बनी ठनी नामक चित्रण को पेंट किया था, चित्र किया था। ये रहे साथियों आज के बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो शाम को बीस के डोज में दिया जाता है साथियों। तो एक वीडियो आपको शाम को मिलता है, एक सुबह मिलता है। उम्मीद है कि सारे प्रश्न आप लोगों को अच्छे लगे होंगे साथियों। वीडियो प्रश्न आपको अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक करेंगे साथियों प्यारा सा, और दोस्तों के पास शेयर करेंगे। जो नए व्यूवर्स हैं जो अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथियों। तो दीजिए इजाज़त, लेता हूँ आपसे विदा। जब से नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा तब तक ले best of luck, so thank you, धन्यवाद साथियों वीडियो देखने के।